Hello dear friends, welcome back to my YouTube channel online study point run. आज हम लेकर आए हैं constant motion on smooth and rough planes पर आधारित कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। ये पार्ट थर्ड लेकर आया हूँ। इससे पहले मैं पार्ट वन और पार्ट टू करवा चुका हूँ। यदि आप उनको देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई वाले बटन पर लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से जो है सिंपली दोनों वीडियोज को देख सकते हैं। उसमें मैंने क्या बताया है, साथ ही मैंने एक डेरिवेशन कराया है जो जिससे हमारे क्वेश्चंस लगते हैं, और साथ ही हमने क्या किया है, जो हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस रहता है जो कि बहुत आता है उसको कराया है। और इस वीडियो में भी हम लगभग तीन क्वेश्चंस करेंगे जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो उनको भी आप तैयार जरूर कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है और समझिए अच्छे से, क्योंकि देखा जाए कांस्टेंट मोशन पर आधारित जितने भी हमारे क्वेश्चंस रहेंगे वो डेरिवेशन से ही जैसे होंगे, बस वही प्रोसेस करते जाना है और जो क्वेश्चंस में कहे वो हमें अपनाना है। ठीक है, आइए देखिए, ये heavy particle of W, weight इसका क्या है डब्लू, यानी एक भारी कण जिसका द्रव्यमान कह सकते हैं या भार कहें डब्लू है, attach to a fixed point by a light inextensible string describe a circle in a vertical planes, यानी एक अभिलंबित तल में एक इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग के द्वारा एक फिक्स्ड पॉइंट पर बंधा हुआ है या अटैच्ड है। ठीक है, the tension in the string, तब तनाव रस्सी में has the values of M W and N W, यानी तनाव जो है रस्सी में क्या है, एम डब्ल्यू है और एन डब्ल्यू, यानी कैपिटल टी की वैल्यूज हमें दे दी है, दो वैल्यूज दी दी गई हैं एम डब्ल्यू और एन डब्ल्यू, वो रिस्पेक्टिवली, यानी क्रमशः व्हेन द पार्टिकल, यानी जब particle is at the highest point, यानी जब हमारा कण हाईएस्ट पॉइंट पर रहता है तब तनाव हमारा क्या है, एम डब्ल्यू है, और जब हमारा पॉइंट लोएस्ट पॉइंट पर होता है तब हमारा जो टेंशन है वो एन डब्ल्यू है। तो समझ गए, इन द पथ, किसमें जो अपना पथ बनेगा उसमें। ठीक है, सो डेट हमें सिद्ध करना है एन इक्वल एम प्लस छः, हमें ये रिलेशन क्या करना है, प्रूफ करना है। तो आप समझ गए होंगे इसमें बात क्या आई, कहीं पर वेग की तो आई नहीं है क्या, यहाँ पर हमें स्पष्ट तौर पर पता चल रहा है टेंशन, यानी हमें टेंशन चाहिए किसी भी तरह। हमें इस पूरी प्रोसेस में यदि टेंशन का फॉर्मूला हम ड्राइव कर लेंगे तो समझ लीजिए, क्योंकि यदि हमारे पास, समझिएगा, यदि टेंशन का हमारे पास फॉर्मूला निकल आएगा तो हमारी दो स्थिति में हम अप्लाई कर देंगे, एक हाईएस्ट पॉइंट पर, एक लोएस्ट पॉइंट पर, तो बहुत ही आसानी से हमारे पास दो इक्वेशंस बन जाएंगी, दोनों को हम सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, रिलेशन स्पष्टतः प्रूफ हो जाएगा, है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, टेंशन, और टेंशन और वेग का हमने ऑलरेडी जो है डेरिवेशन में करके आए हैं, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको एक बार ज़रूर प्रूफ करा देता हूँ फिर से, ठीक है। आइए देखते हैं, पहले हम एक सर्किल ड्रा कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर स्पष्ट तौर पर कहा गया है circle in a vertical plane, यानी वर्टिकल प्लेन में हमें क्या एक सर्किल बनता है, तो सर्किल पहले हम जरूर ही बनाएंगे। तो देखिए लगभग संभवतः सभी भी सभी में हमारा ऐसी चित्र बनना सभी प्रकार के न्यूमेरिकल में जो कि हमारे सर्किल पर आधारित होंगे, ठीक है। तो ऐसा बना लेंगे तो देखिएगा हमारा लोएस्ट पॉइंट कौन सा कहलाएगा, नीचे जो रहेगा, है ना, और हाईएस्ट पॉइंट हमारा वी हो जाएगा, और यहाँ हम सेंटर के यहाँ पर ओ कह देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए सपोज हमने इसकी जो एंगल है वो थीटा कह दिया, तो जाहिर तौर पर आपका ये भी थीटा ही होगा, है ना, क्योंकि ये संगत कोण है हमारा, ठीक। तो यहाँ पर किसी समय में हम कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, पी है, ठीक है। अब पी बिंदु पर हमारे जी आप जानते हैं यहाँ पर जब इसका डब्लू भार है तो हमारा नीचे क्या कार्य करेगा, भार करेगा, डब्लू बराबर एम जी, ये तो आप जानते हैं वो गुरुत्वीय बल त्वरण के कारण हो जाएगा, या यानी वेट हमारा भार निकला है इतना, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसका घटक आप जानते हैं जिस साइड हमारा थीटा होता है उस साइड हमारा घटक जो निकलता है कोज के टर्म्स में निकलता है, है ना, कंपोनेंट हमारा एम जी कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार से हमारा इसके अभिलंबत जो है देख रहे हैं अभिलंबत है, तो यानी एम जी साइन थीटा हो जाएगा। और इसकी वेलोसिटी आप जानते हैं, यहाँ से कोई कण है यहाँ पर तो आपको इसी वेग देना पड़ेगा। जब यहाँ पर वेग देंगे तो किसी स्थिति में हमने सपोज कह दिया कि इसका वेग जो है वो क्या है, स्मॉल we है। तो इस प्रकार से हमने इतना कर लिया है, इतना तो सब में करना है लगभग। तो हमें क्या करेंगे, जो इसमें किया वो फिर लैंग्वेज भी लिखना पड़ेगी। तो आइए लैंग्वेज पहले लिख लेते हैं हम, फिर देखते हैं हम, ठीक है। तो देखते हैं a particle, a particle is projected from the lowest point, lowest point A of a sphere, of a sphere with velocity, विथ वेलोसिटी u बराबर अंडर रूट क्या बोलते हैं, वेलोसिटी u मान लेते हैं, ठीक है, इसको ये कौन दिया है, है ना, तो वेलोसिटी u इसको थोड़ा कट करते हैं हम, समझिए एक बार फिर से। देखिए एक पार्टिकल उसको हम प्रोजेक्ट करेंगे यानी लोएस्ट पॉइंट ए से विथ वेलोसिटी कितनी, यू से, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे हम यहाँ से, to move, to move along the inside of the sphere, of the sphere let माना, और पी बिंदु के लिए मान लेते हैं, लेट पी बी द क्या है, पोजीशन है एट एनी टाइम टी में, है ना। तो पी बी द, सब में लैंग्वेज ऐसी ही लिखना है, position of the particle, particle at any time, any time T, ठीक है। वेयर जहां पर आप कह सकते हैं क्या जी, जानते हैं जी क्या हो जाएगी, आर्क बन जाएगी, है ना, ए पी। तो ए पी हमारी क्या हो जाएगी, स्मॉल एस एंड कोण A O P, A O P equal to क्या, थीटा मान लेते हैं, और वेलोसिटी के बारे में और कह देते हैं, if V be the velocity of the position, ठीक है, of the position of the particle, particle at P कह सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो लैंग्वेज लिखे आप इसी फिगर से हमने लिखी है, है ना, कि यानी हमारे पास कोई भारी कण है जिसको हम ए बिंदु से प्रोजेक्टेड करते हैं, तो यानी टाइम टी में एक बिंदु पी पर वो पहुंच जाता है जहां पर वेलोसिटी we हो जाती है। फिर क्या करते हैं, यहाँ से कोण भी आप दिखा दिया हमने यहाँ पर, और ये चाप बता दिया। अब आप ये कंपोनेंट इसकी तोड़ लेंगे तो आप देखेंगे इक्वेशन ऑफ द मोशन इसकी क्या बनेगी। तो आइए देखते हैं इक्वेशन ऑफ द मोशन हमारी क्या बनेगी। तो आइए देखते हैं, then equation of the motion, equation of the motion are given by, given by एम क्या बनेगी, M D two S D T two, ठीक है, ये बना इक्वल। अब यहाँ पर समझिएगा, देखिए ये क्या है हमारा, एक कहें तो एक बल है, न्यूटन वाला बल है, नहीं है, तो इसके विपरीत दिशा में ये आप वेग है, तो इसके ये कर रहा है यहाँ कौन सा एम डी टू, ये वेग है हमारा, तो यानी जो हमारा बल है वो, और उसकी विपरीत दिशा में कौन सा कार्य कर रहा है, minus M G sine theta, क्योंकि विपरीत दिशा गति हमारी इस साइड हो रही है तो ये निगेटिव हमारा होगा, है ना। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, minus M G sine theta. इसको इक्वेशन हम क्या कह देंगे, फर्स्ट कह देंगे। आगे बढ़ते हैं और दूसरा हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, इसमें जो होता है अभिकेंद्रीय बल आपने पढ़ा होगा, है ना, यदि इसको तनाव टी कह दें तो अभिकेंद्रीय बल बनेगा हमारा, नहीं बनेगा तो इसको आगे आगे बढ़ेंगे हम, तो अभिकेंद्रीय बल क्या बन जाएगा, एम वी स्क्वायर डिवाइड में क्या होता है, त्रिज्या, और यहाँ पर आप रेडियस जो है ए कह सकते हैं, सपोज हमने कह दिया रेडियस ए। आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास देखिए अब पहचानना है कि ये ज़्यादा है अथवा ये। देखिए यदि ये ज़्यादा हो जाएगा तो हमारा पार्टिकल क्या हो जाएगा, वो गति करके वो छूट जाएगा, यानी रस्सी जो है हमारा टूट जाएगी, है ना, यानी वो गति फिर सर्किलाकार नहीं होगी। तो इसके लिए क्या होना पड़ेगा, जो टी है आपका ये ज़्यादा होना पड़ेगा। तो हमारे पास कैपिटल टी ज़्यादा होना चाहिए, तो आ जाएगा टी बराबर यानी T minus M G cos theta. इसको इक्वेशन हम सेकंड कह देंगे। तो देखिए आप चाहें तो वेग निकाल सकते हैं, तो वेग तो निकालना ही पड़ेगा। हम क्या करेंगे, यहाँ से वेग के लिए कंडीशन और बना देते हैं, ठीक है। तो आइए, क्योंकि हमें चाहिए वी स्क्वायर की वैल्यू, तो हमें इस इक्वेशंस को ले लेते हैं। एंड आपको ये एक और रिलेशन बनेगा आपके पास। देखिए जे एस है, जे थीटा और रेडियस आपको पता है स्मॉल ए, तो आपने पढ़ा होगा कौन कौन चाप बटे त्रिज्या कोण इक्वल टू नहीं पढ़ा है, तो यहाँ से आप बन जाएगा एस बराबर ए थीटा, नहीं बन जाएगा। तो यहाँ से आप इसका डिफ्रेंसिएशन कर देंगे तो डी एस डी टी बराबर क्या बन जाएगा, A D theta D T. Again इसका एक बार फिर से कर देंगे तो D two S D T two equal कह सकते हैं D T two theta D T two, नहीं कह सकते हैं। यही हमने जब डेरिवेशन कर रहे थे तो यही प्रोसेस अपनाई थी। तो हम देखेंगे इसमें फ्रॉम फर्स्ट से, तो आइए देखते हैं फ्रॉम फर्स्ट से। तो आइए देखेंगे तो यहाँ से आप रख सकते हैं, एम से एम कैंसिल हो जाएगा और इसकी जगह पे आप ये लिख सकते हैं, यानी A D two theta D T two equal क्या हो जाएगा हमारे पास, फिर आ जाएगा यहाँ से माइनस का जी साइन थीटा। इतना आप कर लेंगे। इतना करने के पश्चात अब आपको क्या करना है, यहाँ से मल्टीप्लाई कर देना है। तो आइए मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि हमें इंटीग्रेशन करना है तो एक सिंपल तरीका के द्वारा हम इसमें कुछ मल्टीप्लाई कर देंगे। Both side by two A d theta d t, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो हम इसमें कराएंगे तो क्या हो जाएगा, two A square d theta d t d t two d theta t two, ठीक है, minus two A g sine theta d theta d t, ये आ जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं डी थीटा डी टी, और यहाँ से आ जाएगा A A d theta d t का होल स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं। डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो यही आ जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो इसको प्लस कर यहीं रहने देते हैं, two A g d d t, और इसको हम लिख सकते हैं कॉज थीटा। इंटीग्रेशन करेंगे तो वही आ जाएगा। तो अब इसका हम डिफरेंस इंटीग्रेशन आसानी से कर सकते हैं। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं ऑन इंटीग्रेटिंग, तो करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, A D T theta d t इतना आ जाएगा, का कितना होल स्क्वायर बराबर। अब देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं इसके अकॉर्डिंग, ये क्या हमारा वेलोसिटी है तो इसको लिख सकते हैं we square, नहीं लिख सकते। और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो two A g cos theta यानी कांस्टेंट हमारा ए, इसको इक्वेशन हम क्या कह देंगे, थर्ड कह देंगे, ठीक है। अब हमारे पास हमें चाहिए कांस्टेंट ए की वैल्यूज, तो आपको इनिशियल कंडीशंस पता है, तो यहाँ से अब आप क्या कर देंगे, इनिशियल कंडीशंस का उपयोग कर लेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं, तो आगे बढ़ेंगे एट इनिशियली, तो एट इनिशियली देखेंगे तो एट इनिशियली कौन सा पॉइंट, कैपिटल ए है, है ना। तो इस पे आप अप्लाई करेंगे तो वेलोसिटी आप यहाँ पर क्या है, यू है, आपको पता है, एंड आपको थीटा की वैल्यूज क्या है, जीरो है, ठीक है। तो जीरो कैसे आप समझ ही रहे होंगे कैसे, तो देखिएगा, हम्म, देखें आगे हम, तो देखिए ये है, इसको हम यहाँ लाएंगे तो यानी ये हमारा ए पर होगा, तब ये थीटा क्या होगा, जीरो होगा, ये तो आप स्पष्ट तौर पर समझ सकते हैं। तो हमारे पास थीटा वैल्यू ये है और वेलोसिटी you हो जाएगी, तो you square बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से देखेंगे तो आगे you square बराबर आगे हमारे पास ये है तो two A G plus A, चूँकि ये कॉस कॉस जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो एम्प्लाइज डेट हमारा ए की वैल्यू आ गई क्या, यू स्क्वायर माइनस का टू ए जी। ये वैल्यू पुनः इसी में सब्सिट्यूट कर देंगे तो अतः हमारे पास वेलोसिटी की इक्वेशन आ जाएगी क्या, यहाँ से आ जाएगी two A G cos theta means cos theta U square minus का टू ए जी, तो जी आ जाएगा। और आपको पास ये फ्रॉम सेकंड पता है तो आप यहाँ से कैपिटल टी की वैल्यू निकाल लीजिए, क्योंकि हमें जो कार्य है वो कैपिटल टी से ही है, ठीक है। तो एम अपॉन ए कॉमन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा क्या, वी स्क्वायर माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस एम, एम तो कॉमन कर लिया है, ओनली बचेगा ए जी कॉज थीटा, ठीक इतना बचेगा। आगे बढ़ेंगे, हम यहाँ से वी स्क्वायर की वैल्यू सब्सिट्यूट कर देंगे तो आ जाएगा two A G cos theta, और फिर अपने पास आ जाएगा क्या, यू स्क्वायर माइनस का टू ए जी प्लस का ए जी कॉज थीटा, इतना आ जाएगा। और यहाँ से हमारा स्पष्ट तौर पर तनाव का फॉर्मूला निकल के आ जाएगा क्या, यू स्क्वायर माइनस का two A G plus three A G cos theta, ठीक है। तो इसको इक्वेशन हम जो कह देंगे, इसको चाहे तो हम फोर्थ कह देते हैं और इसको कह देते हैं हम फिफ्थ इक्वेशन। तो आपने देखा तरीका हमारा वही है जो हमने डेरिवेशन में किया था। तो स्पष्टता हमारा क्या निकल के आ गया, तनाव निकल के आ गया। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग चलेंगे, according, according to the questions, questions तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस हमें क्या पता है, हमें पता है कि जो एट ए पर, एट ए पर कैपिटल टी की वैल्यू क्या मिलेगी, क्या दी है उसने, हमें दी है उसने कैपिटल डब्ल्यू, नहीं दी है तो। और आपको थीटा कितना हो जाएगा एट, सॉरी एन डब्ल्यू दिया है, एन डब्ल्यू। पढ़िए क्वेश्चंस को, पढ़ते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ से पढ़िए। The tension in the string has the values, यानी रख रहा है M W and N W respectively क्रमशः when the particle is the highest point, यानी जब हाईएस्ट पर रहता है तो एम डब्ल्यू और जब लोएस्ट पर रहता है तो एन डब्ल्यू। तो यहाँ से हमने बात की है at A, at A means lowest point, तो यानी थीटा हमारा क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पर सब्सिट्यूट करेंगे तो टी बराबर हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पर रख देंगे तो हो जाएगा हमारा N W equal capital W बनाएंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा M upon A U square minus का टू ए जी और फिर अपना आ जाएगा, यहाँ जीरो रखेंगे तो बचेगा ओनली थ्री ए जी, ठीक है। तो अपना आ जाएगा एन कैपिटल डब्ल्यू बराबर आ जाएगा स्मॉल एम अपॉन ए, तो यू स्क्वायर प्लस का ए जी, ठीक जी हमारे पास आ गए। इसको इक्वेशन हम कह देंगे छठवीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो लगा देते हैं एट बी पर, तो एट बी पर लगाएंगे तो कैपिटल टी की वैल्यू हमें दी है small M capital W and theta, आप पता है थीटा कितना हो जाएगा, पाई हो जाएगा, रख दीजिए। अतः तो हमें रखेंगे इसमें तो क्या आ जाएगा स्मॉल कैपिटल एम डब्ल्यू और फिर आ जाएगा स्मॉल एम अपॉन ए। आगे बढ़ेंगे हम यहाँ से, ठीक है। ये दूसरा एम रख लेते हैं, जी एम दूसरा और जी एम दूसरा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ से आप शुरुआत से चूंकि हम एम शायद लिए आए हैं, ठीक है, तो ये ध्यान दीजिएगा, ये दूसरा एम है और ये दूसरा है, ठीक है। तो ये कट मत कर दीजिएगा, हम चलो इसको हम कैपिटल एम कर देते हैं, शुरुआत से ही कैपिटल एम लिए लेते हैं, ठीक है, ठीक है। शुरुआत से ही हम क्या कर लेते हैं, कैपिटल एम कर लेते हैं। वो किस लिए, क्योंकि हमने पहले ध्यान दिया, क्योंकि आप देख रहे हैं स्मॉल एम हमें दे दिया क्वेश्चंस में, वो दूसरा एम डब्ल्यू के साथ में, तो हमें यहाँ से जो है क्रमशः ये कैपिटल एम है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो है कैपिटल एम है, ठीक है। नहीं तो फिर आप कहेंगे तो मिस्टेक से कि कट कर दें, यहाँ से हो सकता है कभी आप जो है इसको कट कर दें, समझिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये एम दूसरा है और ये दूसरा है, ठीक है। तो आ जाएगा यहाँ पर रखिएगा तो यू स्क्वायर, और देखिए थ्री कॉस टी कॉस पाई की वैल्यू कितनी थी, माइनस वन, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस का फाइव ए जी, नहीं हो जाएगा, माइनस का कितना हो जाएगा फाइव ए जी, ठीक है। अब यहाँ से आप देखिएगा, सिंस चूंकि आपको पता है डब्लू बराबर क्या होता है, कैपिटल एम इंटू जी, नहीं होता है, तो यहाँ से कैपिटल एम की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, डब्लू बराबर कितना आ जाएगा स्मॉल जी। तो यहाँ पर वैल्यू दोनों में रख देंगे और दोनों को हम क्या कर देंगे, देखते हैं फिर क्या आता है, दोनों को या तो जोड़ देंगे फिर देखेंगे आगे, या फिर आप इसको इक्वेशन कह ही चुके हैं तो इसको बराबर में आप ऐसा लिख दीजिए W upon A G U square plus का ए जी, ठीक है। और इसमें भी आप आगे लिख दीजिए डब्लू अपॉन ए जी, ठीक है, डब्लू अपॉन ए जी और फिर हमारा यू स्क्वायर माइनस का फाइव ए जी, इसको इक्वेशन सातवीं आप कह दीजिए, ठीक जी। आपका आ गया डब्लू से डब्लू कैंसिल हो जाएगा और हमें क्या लेन प्रूव करना है, हमें प्रूव करना है, देखिएगा एन बराबर एम प्लस छः, यानी इसको इस साइड लाएंगे तो यानी एन में से एम को घटा देंगे, है ना, तो यानी इस इक्वेशंस को इससे हम घटा देंगे, फिर देखते हैं क्या आता है। आगे बढ़ते हैं हम आगे, तो देखेंगे सिंपली क्या मिलता है हमें। तो बढ़ते हैं, एन माइनस एम, ठीक है, बराबर, जब हम घटाएंगे तो समझिएगा क्या आता है, वन अपॉन ए जी, क्योंकि डब्ल्यू से डब्ल्यू कैंसिल हो गया हमारा, ठीक है, डब्ल्यू से डब्ल्यू हमारा कैंसिल हो गया, तो एन इंटू ए जी कितना होता है देखिएगा, यहाँ पर ए जी और माइनस, अब चूंकि एम बराबर घट रहा है यानी तो हमारा प्लस का बन जाएगा, यानी फाइव ए जी नहीं बन जाएगा, ए जी से ए जी कैंसिल हो जाएगा, तो एन माइनस एम इक्वल कितना हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा अपना सिक्स। और इसमें देखेंगे तो हमारा जो है फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो सिंपली प्रूफ हो जाएगा। तो यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। और चूँकि क्वेश्चन है हमारा सिंपल है ना, बस हमने थोड़ा विस्तार से इसको लगा दिया इस वजह से। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा थर्ड क्या कहता है, समझिएगा इसको भी। ये पार्टिकल मेक्स कंप्लीट रेवोल्यूशन, यानी जो हमारे कोई कण है वो बनाता है कंप्लीट रेवोल्यूशन, यानी पूरा घुमाव इन ए वर्टिकल सर्किल, यानी किसमें, एक अभिलंबित सर्किल में। If A W one W two be the या omega one omega two be the greatest and least angular velocity. देखिए यानी इसमें कहा गया है कि कम से कम डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू क्या है, देखिएगा डब्ल्यू वन क्या है अधिकतम और डब्ल्यू टू कम से कम एंगुलर वेलोसिटी है, ठीक है, यानी कोणीय वेग है। And R one R two the greatest and least reactions है। रिएक्शंस मीन्स क्या है जी, एक तरीके से तनाव जैसे ही होते हैं, यानी प्रतिक्रिया है। रिएक्शंस मीन्स क्या होता है, प्रतिक्रिया, ठीक है। तो यहाँ से स्पष्ट तौर पर जो आर वन है वो ग्रेटेस्ट है और are to क्या है, लीस्ट है, यानी कम से कम है। तो प्रूफ डेट हमें सिद्ध करना है व्हेन द पार्टिकल प्रोजेक्टेड, यानी जब पार्टिकल को प्रक्षेपित किया जाता है फ्रॉम द लोएस्ट पॉइंट, यानी लोएस्ट पॉइंट से of the circle makes an angle theta, और जब थीटा एंगल बनाता है द सेंटर, कहाँ से, सेंटर से यानी केंद्र से, इट्स एंगुलर वेलोसिटी, तब इसकी कोणीय वेग इसका इतना रहता है, एंड द रिएक्शंस और प्रतिक्रिया हमारी ये रहती है। तो हमें ये हमें प्रूव करना है। तो देखिएगा तो इसमें भी हमें क्या फॉर्मूला की प-, जरूरत पड़ने वाली है। देखिए आपको रिलेशन सीधा पता होता है किसमें, बी और ओमेगा में, है ना। तो यानी कि हमें चाहिए पहला वेलोसिटी का रिलेशन, जो हमने फॉर्मूला चाहिए। और यहाँ पर पता चल रहा है, देखिए रिएक्शन और टेंशन बात एक ही है। तो देखिएगा रिएक्शंस और टेंशन की जगह हमें लेना है तो उसका भी हमें फॉर्मूला ड्राइव करना पड़ेगा, यानी हमें दो फॉर्मूले ड्राइव करना है। और चूंकि अभी हमने अभी जस्ट क्वेश्चन नंबर टू में हमने उसका प्रूफ कराया ही है, तो बस वही दोनों फॉर्मूले यहाँ पर ले लीजिए, डेरिवेशन सेम करना है। तो आइए ले लेते हैं हम उनको फॉर्मूला का यूज करके हम देखते हैं इसको प्रूफ कैसे करना है, ठीक है। तो यहाँ से हम बीनो डेट कर देते हैं, ठीक है। चूँकि हम कर कर आए हैं, वो बार बार हम नहीं कराएं क्योंकि समय जानते फिर बढ़ जाएगा काफ़ी। तो वी नो डेट हम जानते हैं फिगर हमारा वही बनना है, ठीक है, समझिएगा। तो वी बर स्क्वायर बराबर हमारे पास पता रहता है A D theta D T का स्क्वायर, या इसी को थोड़ा और चेंज कर दें तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा यू स्क्वायर माइनस का टू ए जी प्लस का two A g cos theta. हमें ये पता है, पता है ना हमें ये। तो देखिएगा हमें इसको इक्वेशन आप फर्स्ट कह दीजिए, एंड आपको रिएक्शन वाला फॉर्मूला भी पता है, नहीं है तो रिएक्शन वाला फॉर्मूला भी आप ले लीजिए। आर बराबर एम अपॉन ए क्या हो जाएगा, U square minus two A G plus three A G cos theta, और इसको हम इक्वेशन जो है सेकंड कह देंगे जी, हमें पता है। अब देखिए हमें दिया गया क्रमशः, तो डब्ल्यू वन ग्रेटेस्ट है और डब्ल्यू टू लीस्ट है, यानी कम से कम है। तो देखिएगा ग्रेटेस्ट कहाँ पर होगा हमारा ओमेगा, तो देखिएगा आप रिलेशन आपको पता चल रहा है, फ्रॉम फर्स्ट से ले लीजिए, फ्रॉम फर्स्ट से। तो देखिए हाईएस्ट कब होगा हमारा, देखिए सीधा जो ओमेगा का रिलेशन है किसके साथ है, थीटा के साथ, यानी जहाँ थी कॉस थीटा की वैल्यू ज़्यादा होगी वहाँ पर हमारा ओमेगा ज़्यादा होगा। एक बार फिर से यहाँ ठी चूंकि देख रहे हैं आप स्पष्टता है, ये थीटा पर निर्भर कर रहा है, चूंकि यू आप जानते हैं वो हम फेंक रहे हैं किसी भी वेग पर, वो वेग तो हमारा सबके लिए लागू होगा। हमें क्या करना है, ओमेगा देख रहे हैं थीटा से है, तो देखिएगा थीटा हमारा सिंपली तौर पर जहाँ वैल्यू कॉस की ज़्यादा होगी वहाँ पर ओमेगा ज़्यादा होगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमें देखिएगा थीटा की वैल्यू सबसे ज़्यादा किस पर होती है, कॉस जीरो पर, और थीटा की वैल्यू जीरो कब होगी, लोएस्ट पॉइंट पर नहीं होगी। इस वजह से हमारे पास देखेंगे तो यहाँ से आगे बढ़ेंगे, देखते हैं हम, हमारे पास रिलेशन है, क्या रिलेशन है, ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर माइनस का two A G plus two A G cos theta, ठीक है, ये रिलेशन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से देखेंगे the angular velocity angular velocity velocity omega is क्या होगी, ग्रेटेस्ट होगी। ग्रेटेस्ट व्हेन कब होगी, जब हमारी कॉस थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होगी, अर्थात थीटा इक्वल टू जीरो। जब थीटा इक्वल टू जीरो होगी तो आप इसमें रख दीजिए, तो अपने पास क्या मिलेगा, ए स्क्वायर, और आपको ग्रेटेस्ट में क्या दिया गया है, ओमेगा वन, तो यहाँ से ओमेगा वन का स्क्वायर बराबर, अब देखिए यू स्क्वायर माइनस, अब देखिए कॉस थीटा की वन रखेंगे तो इससे ये कट जाएगा, ओनली ये आएगा, इसको इक्वेशन आप थर्ड कह देंगे। एंड द एंगुलर वेलोसिटी क्या, ओमेगा इज लीस्ट होगी, यानी कम से कम होगी व्हेन कॉस थीटा की वैल्यू माइनस वन, अर्थात कब होगी, थीटा की वैल्यू पाई होगी। जब जब थीटा की वैल्यू यहाँ पर पाई होगी तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ से देखेंगे तो निगेटिव निगेटिव मिलेगा तो हमें मिल जाएगा A square omega two square बराबर, देखिए यहाँ पर रखेंगे हमें तो क्या मिल जाएगा, यू स्क्वायर माइनस का, देखिए माइनस वन आएगी, माइनस माइनस जुड़ जाएंगे तो हमारे हो जाएंगे four a into g, equation इसको हम फोर्थ कह देंगे। ठीक है, तो हमारे पास ये आ गया इतना। ठीक, आगे बढ़ते हैं। नाउ नाउ अब आपको रिलेशन लाना है, यानी ओमेगा की वैल्यू निकालनी है। किसकी निकालनी है, क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा स्पष्ट तौर पर। अब आपको चाहिए एंगुलर वेलोसिटी, यानी ओमेगा की वैल्यू इतनी चाहिए, तो ओमेगा की वैल्यू हमारी कैसे निकलेगी, तो यहाँ से आपको रिलेशन है, अब आप ले लेंगे इसको ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर माइनस का टू ए जी कॉमन कर लिए तो यहाँ से आ जाएगा वन माइनस का कॉज थीटा। ठीक है, अब इसमें हम थोड़ा हमें इसको ऐसे सेट कर लिए कि हमारा ये पूरा रिलेशन आ जाए, तो हम इसकी जगह पे ये रख दें। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक बटे दो कॉमन कर लीजिए, तो यहाँ से आ जाएगा टू यू स्क्वायर और फिर माइनस, यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर minus four a g one minus का कॉज थीटा। ठीक, ये आ जाएगा। इसको थोड़ा सा और सॉल्व कीजिए आगे हम, तो देखिएगा टू यू स्क्वायर माइनस, देखिए अब चूंकि आपको फ्रॉम चार से पता है फोर ए जी बराबर, फोर ए जी बराबर पता है आपको u square minus a square omega two का स्क्वायर, तो रख दीजिए यहाँ पर, तो आ जाएगा यहाँ से यू स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर ओमेगा टू का स्क्वायर नहीं आ जाएगा, वन माइनस का कॉस थीटा। अब बस इसको सॉल्व कीजिए, तो सॉल्व करेंगे तो वन बाई टू और आ जाएगा two u square minus u square one minus का कॉस थीटा और फिर आ जाएगा a square omega two square one minus का कॉस थीटा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा और देख सकते हैं u square j u square j तो हमारा बनेगा प्लस का यू स्क्वायर ए, है ना। तो आगे या फिर आप कॉमन कर लीजिए, तो हमारे ऐसा कर सकते हैं, हम कॉमन कर लेंगे तो आ जाएगा यू स्क्वायर बराबर, तो देखिएगा जे नेगेटिव जे प्लस का बन जाएगा, आ, तो यहाँ पर आ जाएगा वन प्लस का कॉस थीटा, ठीक, और यहाँ पर आ जाएगा a square omega two square one minus का कॉस थीटा, ठीक है, ये इतना हमारा आ जाएगा। अब देखा आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, इस वन को हटाने के लिए आप कौन सा फॉर्मूला, कॉस टू थीटा का फॉर्मूला खोल देंगे तो आ जाएगा वन बाई टू। आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, पहले आप यू स्क्वायर की वैल्यू थर्ड से और रख दीजिए, सिंस चूंकि आपको पता है यू स्क्वायर बराबर a square omega one square होता है, तो रखेंगे यहाँ से तो a square omega one square one plus का cos theta plus a square omega two square one minus का कॉस थीटा। अब इसको थोड़ा सॉल्व कीजिए, इसको वन हटाने के लिए क्या कह देंगे, कॉस टू थीटा का फॉर्मूला खोलेंगे तो one by two two a one square sorry a one ये हो जाएगा cos square theta by two plus two a square omega two square sine square theta by two, ये आ जाएगा। ठीक है, तो अब देखिएगा टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास वो देखिए ए स्क्वायर यहाँ ए स्क्वायर यहाँ, तो पूरा हमारा कट जाएगा, तो ओमेगा स्क्वायर बराबर आ जाएगा omega one square cos square theta by two plus omega two square sine square theta by two आ गया। बस इसमें ओमेगा की वैल्यू आपको चाहिए तो under root omega one square cos square theta by two plus omega two square sine square theta by two. तो स्पष्टता हमारा क्या हो जाएगा, हमारा जो है ओमेगा यानी एंगुलर वेलोसिटी निकल आएगी। तो स्पष्टता हमारा ये निकल आया। अब हमें चाहिए रिएक्शन निकालना, तो रिएक्शन का भी उसी तरीका से हल कीजिए जैसा हमने इस सवाल का किया। तो आइए देखते हैं हम आगे। तो देखिए आगे हमें क्या करना है, रिएक्शन का लेते हैं फॉर्मूला। हम देखते हैं फ्रॉम the इक्वेशन टू, इक्वेशन टू हमारी क्या बन जाएगी, रिएक्शन का फॉर्मूला देख सकते हैं। पहले तो हमें लिखना पड़ेगा हाईएस्ट कहाँ पे होगी, the reaction capital R is greatest, यानी मैक्सिमम होगी व्हेन, कब होगी, व्हेन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होगी, क्योंकि थीटा का भी इसमें रिलेशन ज्यों का त्यों है, यानी अर्थात हम कह सकते हैं थीटा बराबर जीरो पर, ठीक है। And when cos theta equal to minus one, यहाँ पर लिस्ट लगा दीजिए एंड यहाँ पर लिस्ट लिख दीजिए, एक साथ हम करने दे रहे एंड लिस्ट, लिस्ट होगी हमारी व्हेन जब थीटा की वैल्यू माइनस वन, अर्थात थीटा हमारा क्या हो जाएगा, बराबर पाई हो जाएगा। सो डेट आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास क्या आता है वो देखिएगा। तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ से R one equal M upon A रखिएगा तो आ जाएगा यू स्क्वायर प्लस का ए जी, और दूसरा हमारा are to आ जाएगा, क्या आ जाएगा M upon A U square minus का फाइव ए जी। बस ये आ गया। अब इन्हीं को भी वैसे ही सॉल्व कर लेना है। अतः तो हमारे पास कैपिटल आर बराबर क्या फॉर्मूला है, एम अपॉन ए, यहाँ से यू स्क्वायर माइनस का two A G plus three A G क्या कॉज थीटा, इसको भी वैसे ही हमें सेटअप करना है इसको, ठीक है। तो देखिएगा कैसे करना है, वन बाई टू इसमें भी वैसे ही करो, A two U square minus का फोर ए जी प्लस का six A g cos theta, ठीक है। तो जी हमारे पास इतना आ जाएगा। तो आगे बढ़ेंगे तो one by two M upon A U square plus A g, इसको हमें क्या करना है, इसके गुणनखंड जैसे हमें वो कर देना है, ठीक है। तो हमारे पास आगे हम क्या करने ना करना है, तो वन प्लस का कॉज थीटा और फिर आ जाएगा यू स्क्वायर माइनस का five A g one minus का कॉज थीटा। आप सोच रहे होंगे ये आपका कैसे आएगा, देखिएगा कैसे आना है, वो सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है, इसके गुणनखंड जैसी ही प्रोसेस इसकी अपनाना है, जैसे हमने अभी उसमें किया था वैसे ही करना है, ठीक है। तो देखिएगा one by two M upon A, तो देखिएगा ये वैल्यू हमारी किसकी बन गई, आर वन की, है ना, कॉज थीटा, और ये वैल्यू किसकी बन गई हमारी, are to की, है ना, बन गई वन माइनस का कॉज थीटा, ठीक। अब बस इसमें वन हटाने के लिए कर देंगे तो हमारा जो है सिंपली कैपिटल आर बराबर निकल के आ जाएगा R one cos square theta one by two, ठीक है, और आगे हमारा आ जाएगा सिंपल तौर पर कितना, तो वो देखिएगा, ठीक, सॉरी जी कट जाएगा यहाँ पर, ये जी हमने कॉमन कर लेंगे तो जी ये भी आपका कट जाएगा, ठीक है। R one cos theta by two plus R two sine square theta by two. तो इस प्रकार से हमारा ये रिलेशन जो है बहुत ही आसानी से क्या हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं लास्ट क्वेश्चंस, जो कि वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, तो उस क्वेश्चंस को भी आपको क्या है अच्छे से समझना है। देखिएगा, ए पार्टिकल इनसाइड मतलब आंतरिक गति करता है, and at the lowest point of a fixed smooth hollow sphere of radius A, यानी एक हॉलो स्फीयर है आपका, तो वो स्फीयर है रेडियस ए, ए त्रिज्या का, उसके अंतर्गत आपका निम्न बिंदु से क्या करता है, एक गति करता है, ठीक है। इज ये प्रोजेक्टेड हॉरिजेंटली, उसको प्रक्षेपित किया जाता है उस कण को विथ वेलोसिटी। इसमें देखिए वहाँ पर यू लिया जाता था, इसमें वेलोसिटी हमें यू की वैल्यू दे दी है, लेकिन तरीका वही है हमारा। So that it will be leave, यानी जब यह कण, यानी बात चल रही है कण की, जब कण लीव दी स्फीयर यानी गोले को छोड़ता है, तब ये हाइट तीन बटे दो, यानी उसकी जो ऊंचाई रहती है कण की अबव दी लोएस्ट पॉइंट। कहने का मतलब ये है कि जब ये गति करेगा कोई कण, अब यहाँ से सपोज यहाँ तक आया और वो यहाँ से इस सर्किल को छोड़ देता है, तो यानी छोड़ेगा तो यहाँ आ गई, तो ये, ये दूरी तो ली नहीं जाती, कौन सी ली जाती है, अभिलंबवत ली जाती है। तो इसको यहाँ से डॉट डॉट करेंगे तो हमें प्रूव करना है यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, थ्री ए बाई टू है। एबव देखो स्पष्ट कह रहा है एबव दी यानी ऊपर से लोएस्ट पॉइंट तक, ठीक है। And its subsequent path the sphere, और इसका जो भाग है पथ यानी रास्ते का, द स्फीयर अगेन यानी जो फिर से वो जब वो किसी भाग में गति करता है तो वो पुनः ए पर आ जाता है, यानी गति हमारी ऐसी होगी। तो कहने का मतलब ये हमें सिद्ध करना है कि जो कण है वो ऐसी गति करता है ऐसी ऐसी, वो यहाँ से वो छूटता है, लेकिन वो क्या करता है, वो कण छूटता है ऐसी है कि वो कण नीचे ही गिरता है, वो कहाँ से गुजरता है, वो ए बिंदु से होकर जाता है। हमें ये प्रूफ करना है। लेकिन पहले तो हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी, जो हमारी हमारी वेग का इक्वेशंस और तनाव टी का रिएक्शन का इक्वेशन चाहिए। तो तरीका वही है, लैंग्वेज वही लिखना है। देखिए मैंने वही लैंग्वेज लिखी है, ये particle is projected from the lowest point A, यानी और ऑफ ए स्फीयर द वेलोसिटी इसके साथ, तो यानी कोई बिंदु P है जिसकी एनी टाइम टी में भी वेलोसिटी है और उसका जो भार है एम जी है, तो उसके घटक हो जाएंगे, यानी कि Components M G cos theta and M G sine theta, then तब यहाँ से इक्वेशंस ऑफ द मोशन लगाएंगे तो हमारे पास ये सिंपली एक ये बनेगी इक्वेशंस ऑफ द मोशन और एक हमारी ये और एक ये, तो हमारा कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। तो यहाँ से हम स्पष्टता ये बनाएंगे तो यहाँ तो आप समझ गए होंगे वही तरीका है, नहीं है? तो ये हमारा इतना आ जाएगा। आगे हम बढ़ेंगे तो देखिएगा फिर क्या है, देखिएगा हमें क्या मिल जाएगा यहाँ से आगे, हाँ, देखते हैं। तो हमें ये रिएक्शंस का हमें क्या मिल गया, यहाँ से रिएक्शंस का इक्वेशंस मिल गया, फिफ्थ इक्वेशंस, ठीक है। और हमारे पास एक वेलोसिटी का ये मिल गया। अब हमें चाहिए, अब इस क्षेत्र में हमें थोड़ा हमें इसको डेवलप करना पड़ेगा इस फिगर को। तो आइए इस फिगर को थोड़ा डेवलप करते हैं फिर देखते हैं। तो देखिए कह रहा है इट विल बी लीव, यानी जब यह है कण यहाँ से कण गति कर रहा है, यानी सपोज हमने कह दिया जब क्यू पर पहुंचता है तो वो कण क्या कर देता है, इसको लीव कर देता है, यानी छोड़ देता है। जब छोड़ देता है तो इसको ज़रा थोड़ा सा मिला दीजिए यहाँ से, ठीक है, इसको मिला दिया हमने तो ये आ गया इस प्रकार से। तो इस ये एंगल हमारा कुछ होगा तो इसको मैंने कह दिया कि ये थीटा वन है। अब हमें चाहिए क्या, अब इसकी लंबवत दूरी चाहिए, यानी इसको थोड़ा सा हम और इसको ऊपर से ऐसी मिला दें तो समझिएगा अच्छे से। देखिए इसको हम थोड़ा ऐसा कर दें तो हमें चाहिए क्या, इसको यदि एल कह दें तो हमें प्रूव करना कि ये ऊंचाई कितनी है, थ्री ए बाई टू है। तो इसके लिए हमें इसको हमने कह दिया कि ये अल्फा कोण है और अल्फा में क्या मिल जाएगा, पूरा एंगल कितना है, पाई है। यदि पाई में हम थीटा वन घटा देंगे तो हमें अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी। यानी यदि हमें किसी तरह इतनी ये वैल्यूज मिल जाए क्या ये, तो हमें ये स्पष्ट तुरंत मिल जाएगी, है ना। इसको हम थोड़ी देर के लिए कह देते हैं जी हमारे पास बी है, ठीक है। देखिए जी आपका अल्फा है तो इसको यदि हम घटक तोड़ें, ये आपका वाई एक्सिस बनेगा ऊपर की ओर, इसकी ये वेलोसिटी आप यहाँ कहलाएगी, इसको वेग कह दिया हमने वी वन. देखिएगा तो हमारा ये एंगल भी क्या हो जाएगा, अल्फा ही क्या होगा, नहीं होगा। तो इस प्रकार से हम देखेंगे तो हमारे पास ये फिगर बनेगा। और फिर हमें अंत में क्या प्रूव करना कि जो कण है वो गति ऐसी करता है कि जब वो गिरता है तो वो ए बिंदु से होकर ऐसे गुजरता है, तो हमें ये प्रूफ करना है। तो आइए देखते हैं, इसको अच्छे से समझिएगा फिर देखते हैं। तो देखेंगे हम यहाँ से, इफ है the particle, if the particle leaves the sphere at the point Q when theta बराबर थीटा वन, देन तब देखेंगे तो देखिए जब छोड़ देता है तो यानी जहाँ पर छोड़ देगा तो प्रतिक्रिया क्या हो जाएगी हमारी, जीरो हो जाएगी। तो यहाँ से आ जाएगा जीरो बराबर three M G one by two plus cos theta one, और यहाँ से इम्प्लाइज डेट आपका आ जाएगा कॉज थीटा वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस वन बाई टू। ठीक है, अब देखिए इफ यदि आपको पता है कोण क्या आ जाएगा बी ओ क्यू बराबर हमने क्या माना, ए माना, सॉरी अल्फा नहीं माना, देन फिर आपको अल्फा की वैल्यू क्या मिली, पाई माइनस थीटा वन। तो यहाँ से कॉज अल्फा बराबर हमको क्या मिल जाएगा, means cos pi minus theta one means minus का cos theta one means one by two. ठीक है, अब आपको चाहिए आता है क्या चाहिए हमें, ए एल चाहिए, ए एल, तो ए एल क्या से मिलेगी हमें, हमें मिलेगी ओ ए प्लस क्या, O A plus O L, ऐसा कर सकते हैं, नहीं कर सकते। अब हमें ओ ए की वैल्यू पता है क्या है, रेडियस ए है, नहीं है, और ओ एल चाहिए तो ओ एल हमें कैसे मिलेगी, तो देखेंगे तो हमें ओ एल मिल जाएगी क्या, उसका घटक तोड़ेंगे तो ए कॉज अल्फा नहीं हो जाएगी। और देखिएगा फिगर में आपको बता देता हूँ, देखिए ओ एल जे है तो इसका जे अल्फा, तो इसका घटक क्या हो जाएगा, ए कॉज अल्फा हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, क्योंकि हमें जे रेडियस क्या है, ए है, तो इसका घटक क्या हो जाएगा, ए कॉज अल्फा नहीं हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे ये कॉज अल्फा इसकी वैल्यू रख देंगे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री ए बाई टू। यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। अब आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर लिख देते हैं, अर्थात the particle, the particle leaves the sphere at a height three A by two above the lowest point. अब हमें दूसरा केस हमें क्या करना है, प्रूव करना है। दूसरा केस के लिए हमें वेलोसिटी पता लगानी चाहिए, क्योंकि गति करते हुए वो गिरेगा, तो हमें वेलोसिटी चाहिए। तो हम क्या देते हैं, इफ यदि बी वन क्या हो जाएगी हमारी, is the velocity of the particle at Q then तब तो हमें क्या मिलेगा, V one equal to minus का ए जी क्या मिलेगा, कॉस थीटा वन नहीं मिलेगा। तो इसमें हम रखेंगे, क्योंकि आपको पता है जो आपकी प्रतिक्रिया वहाँ पर क्यू पर क्या हो गई, जीरो हो गई, नहीं हो गई। तो यहाँ से आप करेंगे तो कितना आ जाएगा, one by two A into G, ठीक है। अतः हमें वेग क्या मिल जाएगा, यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से कह सकते हैं अतः the particle, the particle leaves the sphere at the point Q with velocity, with velocity v1 बराबर under root one by two A into G, ठीक है। तो जी आ गया हमारा। इतना आ जाने के पश्चात देखिए अब कोई कण है आपका, अब ये कण है ये गिरेगा तो क्या इसका पथ कैसा होगा, पैराबोलिक होगा, परवलयाकार होगा। ये तो स्पष्टता आप जानते हैं कि कण यदि गिर रहा है और उस क्वेश्चन में यदि गिर रहा है तो वो कैसा गिरेगा, पैराबोलिक गिरेगा, नहीं गिरेगा। पैराबोलिक होने के कारण आप पैराबोलिक इक्वेशंस आप जानते ही हैं, नहीं जानते हैं तो उसको हम लगा देंगे, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, उसको भी हम आगे कराएंगे तो प्रूफ हम देखेंगे फिर बाद में इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये कह दिया क्या बनाएगा वो, making an angle alpha with the horizontal and subsequently describe, describe a parabolic path, parabolic path, ठीक है, समझ गए आप। इतना करने के पश्चात अब आगे हम बढ़ेंगे तो समझिएगा। अतः हम क्या कह सकते हैं, वी हैव, हमने ये क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे से पढ़ी होगी, y बराबर x tan alpha minus one by two g x square divide में v one square cos square alpha, नहीं पढ़ी है ये आप जानते हैं। परवपेक्ष पथ पर वाले आकार होता है, उसमें आपकी ये इक्वेशंस होती है, ठीक है। तो यहाँ से अब आप रखेंगे तो देखिएगा यहाँ पर सेंस चूंकि आपको पता है कॉज अल्फा की वैल्यू वन बाई टू है, इसका एक बार वर्ग कर दीजिए, वर्ग करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा क्या, कॉज स्क्वायर अल्फ़ा और यहाँ पर हमारा हो जाएगा वन बाई फोर और इसको उल्टा कर देंगे तो फिर बन जाएगा सेक और इसको लिख सकते हैं टेन स्क्वायर अल्फ़ा बराबर फोर, ठीक है। अब इसको बंद कटेंगे तो टेन अल्फ़ा की वैल्यू आपकी आ जाएगी अंडर रूट तीन, रख दीजिए यहाँ पर, अतः आ जाएगा y बराबर under root three x minus का फोर एक्स स्क्वायर डिवाइड में आ जाएगा अपॉन ए, ठीक है। बी वन की वैल्यू हमने रख दी अभी जो निकाली है इसके पिछले पेज में, ठीक है। तो जी आ गया। अब हमें क्या चाहिए, फ्रॉम फ्रॉम ए पर, तो देखिएगा x बराबर आपको पता है क्यू एल बराबर क्या ए साइन अल्फा होता है, नहीं होता है, तो ए साइन अल्फा बराबर ए अंडर रूट तीन बटे दो, साइन अल्फा की वैल्यू निकाल ही लेंगे आप, इसको वर्क करके फिर घटाएंगे तो, ठीक है। एंड आप देखेंगे एंड स्मॉल वाई बराबर माइनस का एल इंटू ए, समझिएगा यहाँ फिगर में देखिएगा, देखिए माइनस एल इंटू ए, आप इस नीचे की ओर दिशा दिशा में लेंगे तो निगेटिव तो चल लगेगा क्योंकि हमें निगेटिव दिशा नीचे की ओर जा रही है, ठीक है। यदि आप देखें ये हमारा वाई एक्सेज मान लें, ये हमारा वाई एक्सेज है, ये हमारा एस एक्सेज है, तो ये समझिए ये नीचे की ओर हमारा कोऑर्डिनेट दृष्टि से नीचे की ओर तो निगेटिव हमारा ये जाने वाला है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये, और इसको हम करेंगे तो माइनस का तीन बटे दो ए आ गई, यानी वाई दूरी हमारी आ गई माइनस तीन बटे दो, यानी इफ यदि हम ले लें वी पुट एक्स बराबर ए रूट थ्री बटे दो, देन रखिए इसमें क्वेश्चन में, तो देखिएगा y बराबर ए अंडर रूट तीन बटे दो रूट थ्री माइनस का four upon a three a square divide में फोर, इसको सॉल्व कीजिए तो आपका आ जाएगा तीन बटे दो ए। तो देखिएगा y आपकी यहाँ से भी निकल के आई है, नहीं निकल के आई है, y बराबर हमने देखिए माइनस एल इंटू ए, यानी फिगर की दृष्टि से जो हमने यहाँ पर प्रूव किया, इस हाइट के अकॉर्डिंग हम नीचे की ओर जाएंगे तो ये निगेटिव हो जाएगी, हमने प्रूव करके ही आएंगे माइनस तीन बटे दो ए। और हमें सिद्ध करना है कि ये जो कण गिरता है तो वो ए से होकर जाता है, तो यानी कि यदि हम उल्टी हाइट दिखा दें, यानी कि हम माइनस तीन बटे दो ए दिखा दें, तो इसका मतलब कण यहाँ से जरूर गुजरेगा। तो वही हमने किया। तो देखिएगा ये तो हमें इसको तो हमें कोई काम नहीं क्योंकि ये प्रूव कर कर आए हैं। तो यहाँ पर देखिए जब हम x बराबर इस पर, परवलयाकार जो हमारा इक्वेशन निकली ये इसमें रख रहे हैं तो y की वैल्यू हमारी वही निकल के आ रही है, यानी मीन्स इसका यह मतलब निकला कि कण हमारा कहाँ से होकर गुजरता है, इसी जो गहराई है से होकर गुजरता है। गहराई मीन्स ए बिंदु, यानी इससे हमारा सिद्ध हो जाएगा कि वहीं से हमारा कण जो है वो नीचे आता है। तो इस प्रकार से हम जो है क्वेश्चंस का जो है प्रूफ कर सकते हैं। ठीक है, लिख दीजिएगा क्वेश्चंस के जो अंत में आप ये लाइन लिख दीजिएगा तो वही आपकी यहाँ थ्योरी हो जाएगी। ठीक है, आई होप that आप इस तीनों क्वेश्चंस को अच्छे से समझ गए होंगे। पुनः हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।